Hello students, आज हम करेंगे Directorate of Education की Worksheet No.148, जिसका subject है Maths, और आज रेट है 19 January 2021. ये Worksheet Class 2 के बच्चों के लिए है, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं हम आज की Worksheet. बच्चों Worksheet में आपको यहाँ पर अपना Name लिखना है, यहाँ पर आपकी Class already लिखी हुई है, तो आपको अपना Section लिखना है, और यहाँ पर आपको लिखना है अपने Teacher का Name. हमारी आज की Worksheet का टॉपिक है, कितने 10, कितने 1, प्यारे बच्चों, नए साल की हार्दिक शुपकामना है, कणा फेको यानि की Bangle Throw Worksheet में हमने कणा फेकने का खेल खेला था, जिसमें कणे के अंदर आई बिंदियों से हमने स्कोर पता किया था, बच्चों, छुट्टियों से पहले हमने Maths में एक Worksheet की थी, जिसका नाम था Bangle Throw यानि की कणा फेको, तो उसमें हमने क्या किया था, कि कणे को फेकने के बाद उस कणे के अंदर जितनी बिंदियां आई थी, उससे हमने स्कोर का पता लगाया था, हर बड़ी लाल बिंदि क के 10 अंक थे, और हर छोटी हरी बिंदि का एक अंक था, आप सभी ने यह खेल अपने परिवार के सदस्यों के साथ जरूर खेला होगा, और विजेता का पता भी लगाया होगा, आज की Worksheet में भी हम नीचे दी गई संख्याओं को कणा फेकने वाले खेल की तरह ही तोड़ें कि हमें कौन-कौन सी संख्याओं दी हुई है, हमें उन संख्याओं को कड़ा फेकने वाले खेल की तरह ही तोड़ना है, आइए मिलकर नीचे दी गई संख्याओं को तोड़ते हैं और ये पता लगाते हैं कि उसमें कितने 10 हैं और कितने 1 हैं, तो बच्चों हमें नीचे कु से किस तरह से तोड़ा तीस जमा पांच किस तरह से तोड़ा तीस जमा पांच तो यानि की दस जमा दस जमा दस कितना होता है दस जमा दस बीस और बीस जमा दस तीस ठीक है तो कितने दस हुए यहां पर एक दो तीन यहां पर हुए तीन दस इसी तरहा से एक कितने है पाँच एक जमा एक जमा एक जमा एक जमा एक एक जमा एक दो दो जमा एक तीन तीन जमा एक चार और चार जमा एक पाँच तो इस तरहा से इसमें कितने एक हुए पाँच तीन दस कितने होते हैं तीस और पाँच कितना हुआँच पैतिस इसी तरह से अगली संख्या है चवालिस क्या है चवालिस तो इसे हमने तोड़ा है चालिस जमा चार चीखें तो आएए देखते हैं कि इसमें कितने दस हैं दस जमा दस बीस बीस जमा दस कितना होगा तीस और इसी तरह से तीस जमा दस कितना हुआ चालिस यानि कि एक दो तीन चार तो बच्चों यहाँ पर कितने दस हैं बिलकुल सही चार दस तो चार दस कितने के बराबर हुए चालिस के बराबर हुए इसी तरह से आब हमें देखना है कि यहाँ पर कितने एक हैं तो जैसा कि हमने इससे किस तरह से तोड़ा है चालिस जमा चार जिसमें से चार दस है तो इसका मतलब यह हुआ कि एक कितने है चार एक जमा एक जमा एक जमा एक एक जमा एक दो दो जमा एक तीन और तीन जमा एक चार तो चार दस और चार एक तो ये बना चवालिस चीखें इसी तरह से अगला देखिए बारा अगली संख्या है बारा तो अब हमें इसे किस तरह से तोड़ना है दस जमा दो चीखें बच्चो तो यह तो बहुत ही आसान है, यहाँ पर 10 कितने है? 1, तो हम यहाँ लग देंगे 1, 10 और यहाँ पर 1 कितने है बच्चो? यहाँ पर 1 है 2, 1 जमा 1, कितना हुआ? 2, तो हम लग देंगे 2, 1 ऐसे ही अगली संख्या है 53, यानि कि 53 तो इसे हम किस तरह से तोड़ेंगे? इसे हम तोड़ेंगे 50 जमा 3 में आईए देखते हैं कैसे? 10 जमा 10, जमा 10, जमा 10, जमा 10 कितना हुआ? 10 जमा 10, 20, 20 जमा 10, 30, 30 जमा 10, 40 और 40 जमा 10, 50 तो कुल कितने 10 हुए? 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पर हुए 5, 10 और 1 कितने हुए? तो यहाँ पर हमने इसे तोड़ा था 50 जमा 3 में तो इसका मतलब की 1 है यहाँ पर 3 तो 1 जमा 1, जमा 1 1 जमा 1, 2 और 2 जमा 1, 3 तो यहाँ पर हुए 3, 1 चीक है? इस तरह से 5, 10 यानि की 50 और 3, 1 यानि की 3 मिला कर कितना बना? 53 यानि की 53 इसी तरह से बच्चों अब आपको जो बाकी बची हुई संख्याएं हैं उन्हें भी तोड़ना है और उसमें कितने दस और कितने एक हैं उनकी संख्याओं को यहाँ पर लिखना होगा तो इसे आप जरूर कीजिएगा इसी के साथ आपकी आज की वर्कशीट कम्प्लीट होती है